नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके official YouTube channel GURUji Special Classes में। मैं हूं निमाई साना, आपके समक्ष उपस्थित हूं साइकोलॉजी विषय वस्तु को लेकर। स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं जीवन कौशल प्रबंधन एवं अभिवृत्ति सेक्शन के अंतर्गत दूसरा टॉपिक आता है आपका व्यावसायिक आचरण एवं नीति। यानी पहले टॉपिक जीवन कौशल को हम बहुत अच्छे से कवर कर चुके हैं, जान चुके हैं कि वास्तव में जीवन कौशल होते क्या हैं और उनसे रिलेटेड कौन-कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पर हमें विशेष रूप से ध्यान देने की आवश्यकता है, जहां से Super-tet के एग्जाम्स में प्रश्न पूछे जाते हैं। और उनसे रिलेटेड हमने 30 प्रश्न भी सॉल्व किए हैं ताकि हमें आइडिया हो पाए कि इस टॉपिक से रिलेटेड कहाँ से प्रश्न बनते हैं और उनहत्तर हज़ार अड़सठ हज़ार पाँच सौ में किस तरीके के प्रश्न यहाँ से पूछे गए हैं। उन सभी चीज़ों को हम जान पाए हैं और समझ भी पाए हैं। तो आज की क्लास में हम स्टार्ट करने वाले हैं सेक्शन के अंतर्गत जो दूसरा टॉपिक आता है आपका व्यावसायिक आचरण एवं नीति। यानी कि स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम इस टॉपिक पर डिस्कस करेंगे और अगली कुछ क्लासेस के माध्यम से सबसे पहले हम ये जानेंगे कि व्यावसायिक आचरण एवं नीति क्या होते हैं, इस टॉपिक को आयोग ने हमारे सिलेबस में क्यों रखा है, इसके पीछे के रीज़न को समझेंगे और क्या चाहती है आयोग हमारे बिहेवियर में, क्या परिवर्तन चाहती है, उन सभी बातों को समझेंगे। उसके बाद इस टॉपिक पर भी हम प्रैक्टिस सेट सॉल्व करेंगे जिसके माध्यम से हमें आइडिया हो पाएगा कि इस टॉपिक से रिलेटेड किस तरीके के प्रश्न हमारे Super-tet एग्जाम्स में पूछे जाते हैं और उनहत्तर हज़ार अड़सठ हज़ार पाँच सौ में किस तरीके के प्रश्न अब तक पूछे गए हैं। उन सभी पहलुओं को समझेंगे, जानेंगे और समझने की कोशिश करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास और जानते हैं कि व्यावसायिक आचरण एवं नीति क्या होते हैं। तो स्टूडेंट, सबसे पहली बात तो ये है कि व्यावसायिक आचरण एवं नीति ये टॉपिक का नाम है। तो व्यावसायिक आचरण से आप समझ पा रहे हैं कि किसी भी व्यवसाय को करने के लिए आपके आचरण किस तरीके के होने चाहिए, मतलब आपके व्यवहार किस तरीके के होने चाहिए, इस बात की जानकारी भी आपको होनी चाहिए। यदि आपको पता होगा कि आपके व्यवहार किस प्रकार के होने चाहिए तो शायद आप दूसरों को समझ पाएंगे और उनके हिसाब से आप अपने व्यवहार को प्रदर्शित कर पाएंगे। और इसके साथ साथ स्टूडेंट्स, आपको एक अच्छी नीति यानी कि एक पॉलिसी भी आपकी होनी चाहिए, एक नियम भी आपके होने चाहिए आपके बिजनेस को ध्यान में रखकर। यदि आप अपने व्यवसाय को ध्यान में रखकर आप सही आचरण यानी कि सही व्यवहार और सही नीति का प्रयोग करते हैं तो इसका मतलब आपसे जो है सभी लोग जिस भी व्यवसाय में होंगे तो आपसे सभी लोग प्रभावित होंगे और आपके कार्य की प्रशंसा करेंगे, आपकी तारीफ करेंगे और आप उन सभी में एक इम्पॉर्टेंट स्थान प्राप्त करेंगे। तो कहने का मतलब इसीलिए आपको आयोग ने इस टॉपिक को दिया है कि व्यावसायिक आचरण एवं नीति को पहले एज अ टीचर आप इसे पढ़े, समझे और अपने जो व्यवहार है, अपनी जो नीति है उसको जानें। तो इसके अंतर्गत सबसे पहले स्टूडेंट्स अगर हम टॉपिक के अंतर्गत देखें तो सबसे पहला जो शब्द है आपका वो है व्यावसायिक। तो सबसे पहले हम जानेंगे स्टूडेंट्स इसमें जो शब्द है व्यवसाय, यानी कि व्यवसाय कहते किसे हैं, व्यवसाय होता क्या है। तो व्यवसाय यहाँ पर स्टूडेंट्स ये आपका जो शब्द है थोड़ा सा टाइपिंग एरर है, ये व्यावसायिक नहीं है, ये आपका है ये आपका है व्यवसाय या फिर इसको हम कहते हैं हिंदी में वृत्तिका। तो वृत्तिका का अर्थ यानी कि व्यवसाय का अर्थ या फिर आपके वृत्तिका का क्या अर्थ है, यानी कि मीनिंग ऑफ ऑक्यूपेशन क्या है। चैप्टर का जो नाम है स्टूडेंट्स वो है व्यावसायिक आचरण एवं नीति। यानी कि किसी भी प्रोफेशन में है आप, चाहे आपका कोई भी प्रोफेशन हो, कोई भी व्यवसाय हो, तो उसके किस तरीके के आचरण होने चाहिए और किस प्रकार की उसकी नीति होनी चाहिए, इन सभी बातों को हम बाद में समझेंगे। लेकिन सबसे पहले हमें ये समझना होगा कि वास्तव में व्यवसाय किसे कहते हैं, यानी कि वृत्ति का, व्यवसाय का दूसरा नाम वृत्तिका है, यानी ऑक्यूपेशंस का क्या अर्थ होता है। सबसे पहले हम इनको जानेंगे, तभी हम आगे के पॉइंट्स को डिटेल में जान पाएंगे या समझ पाएंगे। तो सबसे पहला पॉइंट आपका ये है स्टूडेंट्स कि व्यवसाय का क्या अर्थ है, यानी वृत्तिका का क्या अर्थ है। तो पहला पॉइंट आपका है कि किसी भी विशेष कार्य कौशल को अपनाकर जीविकोपार्जन करना व्यवसाय कहलाता है। देखिए, किसी भी विशेष कार्य यानी कोई भी विशेष कार्य हो, कोई भी आपका स्पेशल वर्क हो, किसी भी विशेष कार्य कौशल को अपनाकर, यानी कि कोई भी विशेष कार्य कौशल हो जिसको अपनाकर, यानी कि जिसको आप स्वयं अपनाते हैं, यूज़ करते हैं और अपना जीविकोपार्जन करते हैं। जीविकोपार्जन का मतलब होता है अपने जीवन को आगे बढ़ाते हैं। यानी कि स्टूडेंट्स, इस जीवन में, इस लाइफ में आपको आगे बढ़ने के लिए कोई सोर्सेस ऐसे होने चाहिए जहां से आपकी इनकम होनी चाहिए, जिसके माध्यम से आप अपने जीवन को आगे बढ़ा सकते हैं। तो इस पूरे पोर्शंस को हम कहते हैं जीविकोपार्जन। तो कहने का मतलब आप व्यवसाय क्यों करते हैं, तो कोई ऐसे विशेष कार्य कौशल को आप करते हैं जिसके माध्यम से आप अपना जीविकोपार्जन कर सके, और उसी को ही हम क्या कहते हैं, व्यवसाय कहते हैं। यानी कि जो मूल उद्देश्य है वो यही है कि आप कहीं पर जो कार्य करते हैं, कोई भी आपके अंदर जो भी आपके अंदर टैलेंट है, उस टैलेंट को ध्यान में रखकर आप कोई भी कार्य जो करते हैं तो उससे इसीलिए करते हैं जिससे आप अपना जीविकोपार्जन कर सके। तो इसी को ही हम क्या कहते हैं, व्यवसाय कहते हैं। दूसरे शब्दों में अगर मैं बात करूं तो व्यवसाय का एक और अर्थ होता है कि कार्य कौशल के माध्यम से लोगों को सेवा प्रदान करना तथा उसके बदले में शुल्क प्राप्त करना व्यवसाय या वृत्तिका कहलाता है। देखिए, कार्य कौशल यानी कि कोई भी कार्य कौशल है उसके माध्यम से, यानी कि उसकी हेल्प से आप लोगों को सेवा प्रदान करते हैं, यानी कि कुछ आप सेवाएं देते हैं, और जब आप उस सेवा के बदले शुल्क प्राप्त करते हैं, यानी कि कुछ चार्जेस लेते हैं, कुछ पैसे लेते हैं या कुछ भी लेते हैं, कोई भी शुल्क आप लेते हैं, तो उसी को ही हम व्यवसाय या फिर वृत्तिका कहते हैं। यानी कार्य कौशल के माध्यम से लोगों को सेवा प्रदान करना तथा उसके बदले में शुल्क प्राप्त करना व्यवसाय या वृत्तिका कहलाता है। ये व्यवसाय का मूल अर्थ है। आशा करता हूँ कि आप मेरी बातों को समझ पाए हैं और व्यवसाय के जो मुख्य अर्थ है उसको भी जान पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट पॉइंट आपका है स्टूडेंट्स कि व्यवसाय के मानक, यानी कि व्यवसाय के क्या मानक है ये भी आपको पता होने चाहिए। यानी कि स्टैंडर्ड ऑफ बिजनेस क्या होते हैं कि बिजनेस कोई भी आप प्रोफेशन में है, किसी भी आप बिजनेस में हैं, तो उसके कुछ मानक होते हैं, उसके कुछ स्टैंडर्ड होते हैं। तो इसके बारे में भी आपको नॉलेज होना चाहिए कि किसी भी व्यवसाय के क्या मानक होते हैं, यानी कि क्या स्टैंडर्ड होते हैं। तो इसके अंतर्गत जो आपका पहला पॉइंट आता है वो आता है निर्धारित योग्यता धारण करने के बाद संबंधित व्यवसाय हेतु लाइसेंस प्राप्त करना। यानी कि जो निर्धारित योग्यताएं हैं, जब आप अपने निर्धारित योग्यता यानी कि जो योग्यताएं आपने निर्धारित की है उसको जब आप धारण करते हैं तो धारण करने के बाद संबंधित व्यवसाय से, उससे रिलेटेड जो व्यवसाय है उस व्यवसाय के लिए जब आप लाइसेंस प्राप्त करते हैं तो उसी को ही हम व्यवसाय के मानक कहते हैं। यानी कि किसी भी व्यवसाय को अगर आप शुरू करना चाहते हैं तो उसके लिए आपके पास एक प्रकार की योग्यता होनी चाहिए। हमारे संविधान के द्वारा कुछ योग्यताओं को निर्धारित किया गया है, तो जब आप उन निर्धारित योग्यताओं को धारण करेंगे यानी प्राप्त करेंगे, उसके बाद उनसे संबंधित जब आप व्यवसाय के लिए लाइसेंस प्राप्त कर लेंगे तो उसी को ही हम व्यवसाय के मानक कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल के लिए समय स्टूडेंट्स, जो भी आप एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, जैसे आप Super-tet की तैयारी कर रहे हैं, Super-tet के लिए जब आप आवेदन भरते हैं, आवेदन करते हैं, तो उसके अंतर्गत आपको बीएड या फिर डीएलएड प्रशिक्षण की मार्कशीट आपके पास होना आवश्यक है। यदि आपके पास ये मार्कशीट नहीं है तो फिर आप इस टीचिंग एग्जाम यानी सुपर टेट एग्जाम्स में आवेदन नहीं कर सकते। तो ये कहीं ना कहीं एक निर्धारित योग्यताएं हैं जो सोसाइटी के द्वारा या फिर सिस्टम के द्वारा निर्धारित किए गए हैं, और जब आप उन निर्धारित योग्यताओं को धारण करते हैं और किसी भी व्यवसाय को करने के लिए जब आप लाइसेंस को प्राप्त कर लेते हैं यानी कि मार्कशीट को प्राप्त कर लेते हैं, तो इसी को ही हम व्यवसाय के मानक कहते हैं। यानी कि सबसे प्राथमिक चीज़ें यही है, इसी को ही हम इसके मानक कहते हैं। दूसरा पॉइंट स्टूडेंट्स इसमें है कि व्यवसाय के मानक के अंतर्गत जो आपको ध्यान रखने की आवश्यकता है वो है अनैतिक आचरण ना करना। यानी कि जो आचरण आप करते हैं वो कैसे नहीं होने चाहिए, अनैतिक नहीं होने चाहिए। यानी कि आपको हमेशा नैतिक आचरण करने हैं जिससे आपका और समाज का और जो आपसे सेवाएं लेने के लिए आ रहे हैं, जो भी आपसे सेवाएं प्राप्त कर रहे हैं, उनको फ़ायदा हो, यानी कि उनके लिए कोई नुकसान ना हो, इस प्रकार के आचरण आपके होने चाहिए। अगर आप किसी भी व्यवसाय को करते हैं तो आपको इन सभी बातों को ध्यान रखना होगा, यानी कि आप अनैतिक आचरण नहीं कर सकते। नेक्स्ट पॉइंट आपका कहता है स्टूडेंट्स कि किसी ग्राहक का शोषण ना करना। देखिए, कोई भी ग्राहक आपके पास आते हैं उनका आपको शोषण नहीं करना, मतलब उसका गलत दुरुपयोग नहीं करना। फॉर एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए आप एक शॉपकीपर हैं और आपके पास कोई आइटम है जो किसी दूसरे शॉप पे नहीं है और आपने उसकी उसकी जो कॉस्ट है वो फिफ्टी रुपीज़ है, बट आपको पता है कि ये जो प्रोडक्ट है ये किसी और शॉप पे नहीं है इस समय अवेलेबल, तो मैं इस प्रोडक्ट की जो प्राइस है वो फिफ्टी एम आर पी उस पर है, बट मैं इसका जो है हंड्रेड रुपीज़ लूँगा। तो इस प्रकार से यदि आप अपने व्यवसाय को करते हैं तो कहीं ना कहीं आप उनके साथ अनैतिक आचरण को प्रदर्शित कर रहे हैं और इससे क्या होगा कि आप ग्राहक का शोषण करेंगे। तो इस प्रकार के आपके व्यवहार नहीं होने चाहिए, चाहे आप किसी भी प्रोफेशन में हैं तो आपको इस प्रकार से ग्राहक का शोषण नहीं करना है। नेक्स्ट पॉइंट पर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं व्यवसाय के मानक में क्या है। तो नेक्स्ट पॉइंट आपका कहता है स्टूडेंट्स कि समाज कल्याण के कार्य को बढ़ावा देना। देखिए, आपको इस प्रकार के कार्य करने हैं जिससे समाज का कल्याण हो सके, यानी कि समाज के कल्याण के लिए जो भी कार्य हैं उसको बढ़ावा देना ये आपका कर्तव्य है।
जो भी समाज से रिलेटेड ऐसे जो भी वर्क है जिससे समाज आपका आगे बढ़ता हो, तो इस प्रकार के कार्य को आपको बढ़ावा देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आशा करता हूँ कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इन पॉइंटों को भी ईजिली समझ पा रहे होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट पॉइंट आपसे कहता है स्टूडेंट्स कि आवश्यकता पड़ने पर सेवा उपलब्ध करना। देखिए, अगर आपकी कहीं पर भी आवश्यकता पड़ती है, चाहे आप किसी भी प्रोफेशन में हैं, तो आवश्यकता पड़ने पर, यानी कि यदि किसी व्यक्ति को आपकी आवश्यकता पड़ती है तो आपको उसके लिए सेवाएं उपलब्ध कराना ये आपका परम धर्म है, परम कर्तव्य है। इस चीज़ को आपको जानना होगा। तो ये व्यवसाय के कुछ मानक होते हैं, स्टैंडर्ड होते हैं, जिन रूल्स रेगुलेशंस के बारे में एज अ पर्सन आपको पता होने चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट पॉइंट और लास्ट पॉइंट आपके व्यवसाय के मानक से रिलेटेड है कि सेवा के बदले उचित शुल्क लेना। देखिए यहाँ पर आपको बताया गया है कि जो भी आप सेवाएं देंगे उसके बदले में आप उचित शुल्क ले सकते हैं। ये ज़रूरी नहीं है कि आपको जो है आवश्यकता आपकी पड़ी और आपने सेवाएं दी और उसके बदले में आप कुछ नहीं ले रहे हैं। वो आपकी पर्सनल प्रॉब्लम है, आपके पर्सनल व्यक्तित्व को दर्शाते हैं कि आप किस व्यक्ति से लेना चाहते हैं, किस व्यक्ति से नहीं लेना चाहिए, नहीं लेना चाहते हैं। बट मैं आपको बता दूं कि अगर आप किसी को अपनी सेवाएं दे रहे हैं तो उसके बदले में आप उससे उचित शुल्क ले सकते हैं। ये व्यवसाय के मानक के अंतर्गत आते हैं। आशा करता हूं कि इन सभी पॉइंटों को आप समझ पाए हैं और वास्तव में जान पाए होंगे कि व्यवसाय करने के लिए उसके क्या स्टैंडर्ड होने चाहिए, क्या रूल्स होने चाहिए जो एक पर्सन को हमेशा पता होने चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट जो पॉइंट है आपका वो है स्टूडेंट्स व्यवसाय की विशेषताएं, यानी कि व्यवसाय के अंतर्गत कौन-कौन सी विशेषताएं आपके अंदर होनी चाहिए, यानी कि आपके व्यवसाय में किस प्रकार की विशेषताएं होनी चाहिए जिससे आप किसी भी प्रोफेशन को बेहतर ढंग से संचालित कर सकते हैं। तो व्यवसाय की क्या उचित विशेषताएं हैं, क्या उसमें खास बातें हैं, इसको भी आपको जानना चाहिए। तो इसके अंतर्गत जो आपका पहला पॉइंट आता है कि व्यवसाय समाज सेवा प्रदान करता है। देखिए जो व्यवसाय हैं, अगर हम वास्तविक रूप से बात करें तो ये एक तरीके से समाज को सेवाएं प्रदान करते हैं। फॉर एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए स्टूडेंट्स आप किसी शॉप पे जाते हैं किसी प्रोडक्ट को लेने के लिए, तो वो शॉप आप के उस प्रोडक्ट के बदले शुल्क तो लेते हैं, चार्ज तो लेते हैं, बट एक तरीके से वो आपको फैसिलिटी भी प्रोवाइड करते हैं कि हो सकता है कि वो जो प्रोडक्ट है वो आप काफ़ी दूर से लेकर आ रहे हैं, या फिर जो आपके शॉपकीपर है वो कहीं दूर से लेकर आ रहे हैं। मान लीजिए कि वो उतने दूर से आपके लिए प्रोडक्ट नहीं लेके आते, तो आपको जिस समय उस चीज़ की रिक्वायरमेंट थी, ज़रूरत थी, तो आपको वो चीज़ आपको समय पर नहीं मिल पाती। तो इसके लिए ज़रूरी ये है कि आप इस बात को समझें कि जो व्यवसाय है, आप सिर्फ ये ना समझें कि ये जो उसने दिया है इसके बदले मैंने उसको पैसे दिए। ज़रूरी ये बात नहीं कि पैसे, हाँ पैसे आपने ज़रूर दिए हैं, इस बात में कोई दो राय नहीं है कि आपने पैसे नहीं दिए हैं, लेकिन उस व्यक्ति ने भी आपके लिए एक तरीके से सेवाएं उपलब्ध किया। अगर वो उस प्रोडक्ट को किसी विशेष स्थान से लाकर अपने पास नहीं रखता तो शायद आपके ज़रूरत के समय वो चीज़ आपको उपलब्ध नहीं हो पाती। तो इस तरीके से अगर हम देखें तो व्यवसाय एक तरीके से समाज को सेवाएं प्रदान करता है और ये आपको पता होने चाहिए। आशा करता हूँ कि आप मेरी बातें समझ पा रहे हैं और इन पॉइंटों को भी अच्छे से समझ पा रहे हैं और जान पा रहे होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट पॉइंट आपसे कहता है कि हर व्यवसाय की अपनी आचार संहिता होती है, यानी कि हर व्यवसाय, प्रत्येक व्यवसाय, कोई भी व्यवसाय, कोई भी प्रोफेशन आप देखेंगे उसकी अपनी एक आचार संहिता होती है, यानी कि उसकी अपनी एक रूल्स रेगुलेशंस होते हैं जिसको उन्हें फॉलो करना होता है। चाहे आप किसी भी प्रोफेशन में जाएंगे तो उनके रूल्स रेगुलेशंस अलग-अलग होंगे, तो अपनी एक अलग आचार संहिता होती है हर एक व्यवसाय की। इस पॉइंट पर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट पॉइंट आपसे कहता है स्टूडेंट्स कि व्यवसाय अपना स्वयं संगठन गठित करता है। देखिए जो व्यवसाय होते हैं यानी कि जो बिजनेस होते हैं वो स्वयं यानी कि वो खुद ही संगठन गठित करता है, यानी कि संगठन गठित करता है। कहने का मतलब कोई भी व्यवसाय हो वो आप अकेले व्यक्ति कभी नहीं कर सकते। मतलब आप किसी भी बिजनेस में, किसी भी प्रोफेशन में है तो उस व्यवसाय को संचालित करने के लिए आपको एक संगठन की आवश्यकता होती है और वो संगठन जो है वो व्यवसाय वाले स्वयं ही बना लेते हैं। तो व्यवसाय अपना स्वयं संगठन भी गठित कर लेती है, ये भी व्यवसाय की एक विशेषताओं के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट पॉइंट आपसे कहता है स्टूडेंट्स कि व्यवसाय का अपना विशिष्ट ज्ञान भंडार होता है। देखिए जो व्यवसाय होते हैं यानी कि जो बिजनेस होते हैं, कोई भी प्रोफेशन होते हैं, कोई भी ऑक्यूपेशन होते हैं, वो अपना विशिष्ट ज्ञान भंडार उनका होता है, यानी कि उनका एक अपना विशिष्ट ज्ञान भंडार होता है, यानी कि जिस भी प्रोफेशन में आते हैं आप उस प्रोफेशंस के अंतर्गत एक अलग स्पेसिफिक नॉलेज आपको होती है और ये आपके व्यवसाय की विशेषताओं के अंतर्गत आते हैं, यानी कि व्यवसाय के अपनी एक विशेष ज्ञान भंडार होते हैं, चाहे आप किसी भी व्यवसाय में चले जाइए। इसके अंतर्गत नेक्स्ट और लास्ट पॉइंट आपका बनता है स्टूडेंट्स कि व्यवसाय अपने सदस्यों के व्यावसायिक जीविका का आश्वासन देता है, यानी कि जो व्यवसाय होते हैं, जो ऑक्यूपेशंस होते हैं, वो अपने सदस्यों के, यानी कि जो उस व्यवसाय उस व्यवसाय के अंतर्गत जो भी संगठन में सदस्य उपस्थित हैं उनके व्यावसायिक जीविका का, यानी कि उनके व्यावसायिक जीविका का, यानी कि वो अपने जीवन को किस तरीके से आगे संचालित करेंगे, उस व्यावसायिक जीविका का आश्वासन देता है। यानी कि जो भी व्यक्ति जिस भी प्रोफेशन में होते हैं, मान लीजिए आपकी जॉब लग जाती है तो आप रिलैक्स हो जाएंगे और आपको पता रहेगा कि आपको आने वाले समय में आपका आपका जो जीविकोपार्जन है वो किस प्रकार से संचालित होने वाला है और आप उससे बिल्कुल आश्वस्त रहेंगे। आप किसी भी तरीके से दुविधा में नहीं रहेंगे, यानी कि किसी भी डिलेमा में नहीं रहेंगे, आप जो है निश्चिंत रहेंगे और अपने व्यवसाय पे फोकस करेंगे। तो इसलिए आपको बताया गया है कि ये खास बातें हैं जो एक व्यवसाय की विशेषताओं के अंतर्गत आते हैं। आशा करता हूँ कि इन सभी पॉइंटों को आप इजीली समझ पाए हैं और जान पाए हैं कि व्यवसाय की क्या विशेषताएं हैं, व्यवसाय के क्या मानक है और व्यवसाय का क्या वास्तविक अर्थ है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट पॉइंट आपसे कहता है स्टूडेंट, शिक्षण व्यवसाय की विशेषता, यानी शिक्षण व्यवसाय की क्या विशेषताएं हैं।
देखिए स्टूडेंट्स, अभी तक हम जो जान चुके हैं वो है व्यवसाय क्या होते हैं, व्यवसाय के क्या मानक हैं और व्यवसाय की क्या विशेषताएं हैं। अब जो हम जानने वाले हैं वो है शिक्षण व्यवसाय की विशेषताओं के बारे में, क्योंकि ये जो टॉपिक है आपका व्यावसायिक आचरण एवं नीति, ये हमारे सिलेबस में दिए गए हैं आयोग के द्वारा। तो सिलेबस हम जिस प्रोफेशन में हैं एज अ टीचर, हम टीचिंग प्रोफेशन में हैं, तो ये जो व्यवसाय एवं आचरण नीति है वो हमसे रिलेट करने होंगे, क्योंकि इस टॉपिक से रिलेटेड जो प्रश्न पूछे जाएंगे वो एज अ टीचर के फॉर्म में पूछे जाएंगे। तो शिक्षण व्यवसाय की क्या विशेषता है, इनको जानना बेहद ज़रूरी है। तो अब हम जानेंगे कि शिक्षण में व्यवसाय का क्या रोल है, यानी कि शिक्षण व्यवसाय किस प्रकार के होते हैं और इसके अंतर्गत कौन-कौन सी विशेषताएं होती हैं। तो इसके अंतर्गत जो आपका पहला पॉइंट है आप स्टूडेंट्स, वो है कि इसकी अपनी आचार संहिता होती है। देखिए जो टीचिंग देखिए जो शिक्षण व्यवसाय है इसकी अपनी आचार संहिता होती है, यानी कि इसके अपने रूल्स और रेगुलेशंस होते हैं। अभी तक तो हमने जाना कि किसी भी व्यवसाय के कहीं ना कहीं रूल्स और रेगुलेशंस होते हैं और उनके अपने शब्द और उनके अपने ज्ञान भंडार भी होते हैं और वो स्वयं से ही अपने संगठन को गठित करते हैं। लेकिन हम जो पढ़ने वाले हैं as a teacher teaching profession में, तो वो है शिक्षण व्यवसाय के अंतर्गत हमारे भी कुछ रूल्स और रेगुलेशंस होते हैं। एज अ टीचर जब आप किसी विद्यालय में पढ़ाने जाते हैं तो आपको पता है कि उस विद्यालय के रूल्स और रेगुलेशन अवश्य होते हैं, उसको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और ये सभी चीज़ें हम कब सीखते हैं, जब हम डीएलएड या फिर बीएड का प्रशिक्षण लेते हैं, तो एक टीचर्स के रूप में हम अपने आप को विकसित करते हैं और ये समझते हैं कि किस प्रकार से हमें टीचिंग प्रोसेस को आगे संचालित करने होते हैं। तो देखिए शिक्षण व्यवसाय के भी अपने आचार संहिता होती है। इसके अंतर्गत जो दूसरा पॉइंट आपको बताया गया है स्टूडेंट्स, वो है ये सेवाकालीन विकास उत्पन्न करता है, यानी कि एक तरीके से सेवाकालीन जो टीचिंग प्रोफेशन में होते हैं वो सेवाकालीन मतलब वो सेवाएँ देते हैं। यानी सेवाकालीन विकास का मतलब होता है कि अगर आप बाकी प्रोफेशन में जाएंगे, बाकी व्यवसाय में जाएंगे, तो हो सकता है कि वो आपसे जो शुल्क लेते हैं उसके बदले कोई प्रोडक्ट देते हैं। बट जो टीचिंग प्रोफेशन में यानी कि जो शिक्षण व्यवसाय में जो शिक्षक है वो अपनी सेवाएं देते हैं और उन सेवाओं के माध्यम से बच्चों का विकास करते हैं। तो ये एक तरीके से सेवाकालीन विकास जो है वो उत्पन्न करते हैं। इसके अंतर्गत जो नेक्स्ट पॉइंट आता है स्टूडेंट्स आपका, वो आता है कि यह एक सामाजिक सेवा है। देखिए जो शिक्षण व्यवसाय है वो एक तरीके से सामाजिक सेवा है, यानी कि ये समाज की सेवा करते हैं। तो यहाँ से सीधे सीधे आपके एग्जाम्स में प्रश्न पूछे जाएंगे कि शिक्षण व्यवसाय किस प्रकार की सेवा है। तो सामाजिक सेवा है, नैतिक सेवा है, या फिर आपके संज्ञानात्मक सेवा है, या फिर आपकी शारीरिक सेवा है। तो जो शिक्षण व्यवसाय है वो आपके सामाजिक सेवा के अंतर्गत आते हैं। इसके अंतर्गत जो नेक्स्ट पॉइंट आपका बनता है स्टूडेंट, वो है इसमें बौद्धिक क्रियाएं सम्मिलित होती हैं, यानी कि इसमें बौद्धिक क्रियाएं सम्मिलित होती है। जो शिक्षण व्यवसाय है उसमें बौद्धिक क्रियाएं भी सम्मिलित होती हैं, यानी कि बिना बुद्धि के, बिना बौद्धिक क्रियाएं किए आप टीचिंग प्रोफेशन में नहीं रह सकते। किसी भी फील्ड में आप रहे तो उसमें आपको बुद्धि के अनुसार क्रियाएं करने होंगे, तो इसलिए आपको बताया गया कि इसमें बौद्धिक क्रियाएं सम्मिलित होते हैं। इसके अंतर्गत जो नेक्स्ट पॉइंट आपका बनता है स्टूडेंट्स वो ये है कि यह उच्च मूल्य को स्वायत्तता प्रदान करता है, यानी कि उच्च मूल्य मतलब आपकी जो वैल्यू है वो अगर उच्च है तो उसमें स्वायत्तता प्रदान करते हैं, यानी कि स्वायत्तता का मतलब होता है स्वतंत्रता। तो इसमें उच्च मूल्य को स्वायत्तता यानी स्वतंत्रता प्रदान करते हैं। आप स्वतंत्र होते हैं और आप अपने वैल्यू को बढ़ा सकते हैं। जितना ज़्यादा आप इस फील्ड में वर्क करते हैं उतना ही ज़्यादा आप उच्च वैल्यू यानी उच्च मूल्य स्थापित करते हैं और इसके लिए आप स्वतंत्र होते हैं। तो इसलिए यह उच्च मूल्य को स्वतंत्रता प्रदान करते हैं। इसके अंतर्गत नेक्स्ट पॉइंट आपका बनता है स्टूडेंट्स कि यह आत्म संगठन की ओर ले जाता है। देखिए ये जो आपका शिक्षण व्यवसाय है ये आत्म संगठन की ओर ले जाते हैं, यानी कि ये हमेशा एक तरीके से संगठन ग्रुप की ओर ले जाते हैं, क्योंकि एज अ टीचर जब आप शिक्षण करते हैं तो आप किसी पर्टिकुलर एक बच्चे को आप शिक्षित नहीं करते हैं, आप सभी बच्चों को लेकर एक संगठन निर्माण करते हैं और उसके माध्यम से आप उनको विकसित करते हैं। और इसके अंतर्गत जो नेक्स्ट और लास्ट पॉइंट है स्टूडेंट्स वो है वो ये है कि इसमें अध्ययन और प्रशिक्षण शामिल है। देखिए इसमें अध्ययन यानी कि स्टडी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और इसके लिए प्रशिक्षण यानी ट्रेनिंग भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि एज अ टीचर मतलब आप यदि टीचिंग प्रोफेशन में है तो आपको सबसे पहले अच्छे से प्रशिक्षण लेना होगा, क्योंकि जब आप सही ढंग से प्रशिक्षण लेंगे तब आप अपने व्यवहार को समझ पाएंगे और आपके प्रोफेशन को समझ पाएंगे, अपने ऑक्यूपेशन को समझ पाएंगे यानी व्यवसाय को समझ पाएंगे। तो उसी हिसाब से आप बच्चों के साथ या दूसरों के साथ ट्रीट कर पाएंगे सही ढंग से, और आपके क्या रूल्स रेगुलेशंस है इस बात की जब आपके पास जानकारी होगी तब आप उसका इम्प्लीमेंट कर पाएंगे। तो एक तरीके से जब आप स्वयं खुद ट्रेंड होंगे तभी आप दूसरों को ट्रेनिंग दे पाएंगे, यानी कि दूसरों को ट्रेन कर पाएंगे। और इसके साथ साथ जब आप ट्रेनिंग ले लेंगे तो उसके साथ साथ आपको अध्ययनशील भी रहना होगा, यानी कि अध्ययनरत भी रहना होगा, हमेशा आपको अध्ययनरत रहना होगा यदि आप इस प्रोफेशन में आते हैं, क्योंकि स्टूडेंट समय समय पर चेंजेस किए जाते हैं। और यदि मान लीजिए कि टीचर बीएड करने के बाद जब आपकी जॉब लग जाए और उसके बाद बिल्कुल आप अध्ययनरत नहीं रहते, यानी कि बिल्कुल आप अध्ययन नहीं करते हैं, तो फिर कहीं ना कहीं आप चीज़ें भूलने लगेंगे और आपके बिहेवियर में वो स्पष्टताएं नहीं दिखेगी जो एक बेहतर अध्यापक में होने चाहिए। तो इसके लिए इसमें अध्ययन और प्रशिक्षण बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यदि आप सिलेक्ट हो भी जाते हैं तब भी आपको अपने जीवन में बेहतर करने के लिए आपको हमेशा अध्ययनरत रहना होगा। तो इसलिए ये सभी पॉइंट्स आपको पता होने चाहिए कि शिक्षण व्यवसाय में कौन-कौन सी विशेषताएं होती है और उन सभी पॉइंटों को आपको ध्यान रखना होगा कि यहाँ से सीधे-सीधे आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे जाएंगे कि निम्नलिखित में से शिक्षण व्यवसाय की विशेषता नहीं है, और कोई भी यहाँ से पॉइंट आपके लिए चारों ऑप्शन में देखने को मिल सकता है। तो आशा करता हूँ कि यहाँ तक जो भी बातें मैंने आपको बताई हैं वो आप सभी समझ पाए हैं। और व्यावसायिक आचरण एवं नीति के अंतर्गत आपने सबसे पहले जाना कि व्यवसाय क्या होते हैं, यानी कि वृत्तिका या ऑक्यूपेशन किसे कहते हैं, और उसके बाद हमने जाना कि शिक्षण व्यवसाय की क्या विशेषताएं होती हैं। आशा करता हूँ कि सभी पॉइंट्स आपको ईजिली क्लियर हो पाए होंगे, लेकिन फिर भी अगर कोई डाउट्स आपके मन में बनता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं और अगले कुछ क्लासेस के माध्यम से हम इस टॉपिक को कंप्लीट कर लेंगे।
तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये क्लास अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि इसी तरीके के बेनिफिशियल वीडियो जब भी मैं आपके लिए बनाऊँ तो आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन मिलते रहें। धन्यवाद, जय हिंद।